दोस्तों आज हम कवर करेंगे विश्व की प्रमुख झीलों को फुल डिटेल के साथ। इंपॉर्टेंट टॉपिक है भाई, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिए जाते हैं। और देखिए अभी तक परीक्षाओं में झीलों से संबंधित जो भी क्वेश्चन पूछे गए हैं उन सबको भी हम डिस्कस करेंगे। तो भाई स्वागत है आप सभी का gk mahatmaji में। चलिए शुरू करते हैं फटाफट। पहला क्वेश्चन, अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? बिल्कुल इजी क्वेश्चन है मेरे भाई, आपको तीन सेकंड मिलते हैं। ऑप्शन बी विक्टोरिया झील। देखिए अफ्रीका महाद्वीप की सबसे बड़ी झील है विक्टोरिया झील। और देखिए विक्टोरिया झील को हम मैप से भी देखेंगे, लेकिन उससे पहले विक्टोरिया झील से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट बनते हैं जो परीक्षाओं में पूछे जा सकते हैं उनको आप देख लीजिए। देखिए विक्टोरिया झील अफ्रीका की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। विक्टोरिया झील के साथ केन्या, युगांडा और तंजानिया की सीमा रेखा लगती है। एग्जाम में पूछ सकते हैं विक्टोरिया झील के साथ किन किन देशों की सीमा रेखा लगती है? केन्या, युगांडा और तंजानिया। विक्टोरिया झील से श्वेत नील निकलती है जो सूडान की राजधानी खार्तूम में आकर ब्लू नील से मिल जाती है और फिर ये कहलाती है नील नदी। नील नदी के बारे में आपको बता दें, अफ्रीका की सबसे बड़ी नदी होने के साथ साथ यह विश्व की भी सबसे बड़ी नदी है और ये चैप्टर हम आपको करा भी चुके हैं। विश्व की प्रमुख नदियां, विश्व के प्रमुख पर्वत, विश्व की प्रमुख नहरें, अब हम कवर कर रहे हैं विश्व की प्रमुख झीलें। और देखिए विषुवत रेखा विक्टोरिया झील के ऊपर से गुजरती है। विषुवत रेखा या फिर कह सकते हैं भूमध्य रेखा विक्टोरिया झील के ऊपर से गुजरती है। मैप से देख लीजिए अफ्रीका महाद्वीप है और यहाँ पर ये आप देखेंगे विक्टोरिया झील है, यहाँ पर है केन्या, ये युगांडा, ये तंजानिया, तीन देशों की सीमा इससे लगती है। इधर वाले मैप में आप देखेंगे तो ये यहाँ पर है विक्टोरिया झील और यहाँ से जारी है विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा इसके ऊपर से गुजरती है। नेक्स्ट, अल्बर्ट और एडवर्ड झील किस महाद्वीप में स्थित है? ऑप्शन डी अफ्रीका महाद्वीप। देखिए अल्बर्ट और एडवर्ड झील भी अफ्रीका महाद्वीप में स्थित है। तो देखिए दोस्तों अफ्रीका महाद्वीप में बहुत सी झीलें हैं, इनमें से कुछ इंपॉर्टेंट झीलें हैं उन्हें आप देख लीजिए। चाड झील अफ्रीका महाद्वीप में है, टंगानिका अफ्रीका महाद्वीप में है, किवू झील, मलावी झील, तुर्काना झील, ताना झील, एल्बर्ट झील, एडवर्ड झील, ये सभी झील है अफ्रीका महाद्वीप में। अब इन झीलों में से दो तीन झीलों को छोड़कर बाकी इंपॉर्टेंट नहीं है। बस यहां से आपको ये याद रखना है कि ये सब झीलें अफ्रीका महाद्वीप में है। अब जो इनमें से इंपॉर्टेंट झीलें हैं उनसे कौन से क्वेश्चन निकलते हैं वो अब हम देख लेते हैं। तो बात करते हैं ताना झील की, इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में क्वेश्चन पूछ सकते हैं। ताना झील से ब्लू नील निकलती है जो विक्टोरिया झील से निकलने वाली श्वेत नदी के साथ सूडान की राजधानी खार्तूम में मिल जाती है और निर्माण करती है नील नदी का। नेक्स्ट, टंगानिका झील इंपॉर्टेंट है, विश्व की दूसरी सबसे गहरी व लंबी झील है। इस झील की लंबाई लगभग 660 किलोमीटर है। और देखिए टंगानिका झील ताजे मीठे पानी की झील है और चार देशों की सीमा इसके साथ लगती है, तंजानिया, कांगो, बुरुंडी और जाम्बिया।
ये जो देशों की सीमा लगती है ना, ये इंपॉर्टेंट है, यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन पूछे गए हैं। किस झील के साथ किस देश की सीमा लगती है, किस महासागर के साथ किन किन देशों की सीमा लगती है। तो याद रखना टंगानिया लेक के साथ तंजानिया, कांगो, बुरुंडी और जाम्बिया की सीमा लगती है। इन सबको एक बार मैप से देख लीजिए। ये अफ्रीका महाद्वीप है, यहाँ पर है ताना झील और ताना झील से निकलती है ब्लू नील। यहाँ पर विक्टोरिया झील आपको पहले भी हम बता चुके हैं और यहाँ पर यह है टांगानिका झील, टांगानिका झील यहाँ पर है। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, निम्न में से किस देश की सीमा चाड झील के साथ नहीं लगती? Option A Jordan. देखिए जॉर्डन की सीमा रेखा चाड झील के साथ नहीं लगती, बाकी चारों देशों की सीमा रेखा चाड झील के साथ लगती है। चाड झील अफ्रीका की महत्वपूर्ण झील है, मैप से देख लीजिए। देखिए यहां पर है चाड झील, ये कैमरून है, ये नाइजीरिया है, ये नाइजर है और ये है चाड। और यहां पर चारों देशों की सीमा रेखा से लगती है चाड झील। Next very important question, Asia की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑप्शन ए कैस्पियन सागर। देखिए एशिया की सबसे बड़ी झील है कैस्पियन सागर। सागर क्यों बोल रहे हैं? बड़े आकार के कारण इसे सागर बोल दिया जाता है। ये एशिया की सबसे बड़ी झील है। और देखिए कैस्पियन सागर एशिया की सबसे बड़ी खारे पानी की झील है। इसका कुछ हिस्सा एशिया और कुछ हिस्सा यूरोप में आता है, इसलिए इसकी लोकेशन कहलाती है यूरेशिया में। कैस्पियन सागर के उत्तरी भाग में वोल्गा और यूराल नदियां गिरती हैं। कैस्पियन सागर के साथ पांच देशों की सीमा लगती है। ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है मेरे भाई, एग्जाम में क्वेश्चन पूछा गया था कैस्पियन सागर के साथ कितने देशों की सीमा रेखा लगती है? पांच देशों की सीमा रेखा लगती है। कौन कौन से हैं? तुर्कमेनिस्तान, अजरबैजान,
ईरान, कजाकिस्तान और रूस।
और देखिए कैस्पियन सागर को काले सागर से काकेशस पर्वत श्रृंखला अलग करती है। ये यहाँ पर कैस्पियन सागर है और अगर आप यहाँ पर देखेंगे तो ये रूस है, ये अजरबैजान है, ये ईरान है, ये तुर्कमेनिस्तान है और ये कजाकिस्तान है। इन पांच देशों की सीमा रेखा कैस्पियन सागर को टच करती है। Next question, very important question, काफी बार एग्जाम में पूछा गया है, विश्व की सबसे गहरी झील कौन सी है? ऑप्शन डी बेकाल झील, रूस। देखिए विश्व की सबसे गहरी झील है बेकाल झील, रूस में है। बेकाल झील विश्व की सबसे गहरी झील होने के साथ साथ विश्व की सबसे प्राचीन झील भी है। इसकी गहराई लगभग अब देखिए बेकाल झील सबसे गहरी झील तो है ही, साथ ही ये विश्व की सबसे प्राचीन झील भी है। अगर पूछ ले कि भाई विश्व की सबसे प्राचीन झील कौन सी है, बेकाल झील है। बेकाल झील मीठे पानी की झील है, ये रूस के साइबेरियाई क्षेत्र में स्थित है। बेकाल झील के अन्य नाम पवित्र सागर और पर्ल ऑफ साइबेरिया। बेकाल झील को दो नामों से और जाना जाता है, पवित्र सागर और पर्ल ऑफ साइबेरिया। इसके अलावा रूस की अन्य झीलें हैं लगोडा झील और ओमेगा झील। इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, सिर्फ लोकेशन याद रखनी है कि लगोडा झील और ओमेगा झील ये रूस की है। अब बेकाल झील को एक बार मैप से देख लीजिए। तो देखिए ये वर्ल्ड मैप है और ये है रूस, और यहाँ ये जो आप देख रहे हैं यही है बेकाल झील। इसे जूम करके अगर आप देखेंगे तो ये कुछ इस तरह की दिखाई देगी। बेकाल झील है भाई ये, जो कि विश्व की सबसे गहरी झील है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे लवणीय झील कौन सी है, यानी कि विश्व की सबसे खारे पानी की झील कौन सी है? ऑप्शन बी वान झील। देखिए विश्व की सबसे लवणीय झील है वान झील, याद रखना मेरे भाई, वान झील विश्व की सबसे लवणीय झील है। और देखिए ये झील तुर्की में स्थित है। अब देखिए तुर्की का कुछ हिस्सा एशिया में आता है, कुछ हिस्सा यूरोप में आता है, तो ये झील हो गई यूरेशिया में, तुर्की में। ये जो आप देख रहे हैं यहीं पर है वान झील, और ये है तुर्की, ये तो बाउंड्री लाइन है, और यहाँ पर है वान झील। नेक्स्ट वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है मेरे भाई, उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑप्शन सी सुपीरियर झील। देखिए उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी झील है सुपीरियर झील। और देखिए सुपीरियर झील उत्तरी अमेरिका की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील होने के साथ साथ विश्व की भी सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। यहां पर बात हो रही है मीठे पानी की झील, विश्व की सबसे बड़ी कौन सी है? सुपीरियर झील, जो कि उत्तरी अमेरिका में है। और देखिए सुपीरियर झील को ह्यूरान झील से जोड़ती है सू नहर। नहर वाले चैप्टर में हम फुल डिटेल के साथ कवर कर चुके हैं। उत्तरी अमेरिका में स्थित मीठे पानी की झीलों के समूह को फिंगर लेक के नाम से जाना जाता है। देखिए उत्तरी अमेरिका में पांच झीलों का एक समूह है, जिसके बारे में हम आपको आगे बताएंगे भी। उन पांचों झीलों के समूह को फिंगर लेक के नाम से जाना जाता है। अब ये पांच झीलें कौन कौन सी है, यहां से एग्जाम में बहुत बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ऑन्टेरियो झील है, ये पांचों के पांचों मीठे पानी की झील है। ईरी झील है, ह्यूरान झील है, मिशिगन झील है और सुपीरियर झील है। मैप से भी इन सबको हम देखेंगे। और देखिए ऑन्टेरियो झील और ईरी झील के मध्य नियाग्रा नदी बहती है और यहीं पर है नियाग्रा जलप्रपात। एग्जाम में क्वेश्चन पूछ लिया गया था, नियाग्रा जलप्रपात किस नदी पर है? नियाग्रा नदी पर है। और नियाग्रा नदी ऑन्टेरियो झील और ईरी झील के मध्य बहती है, यानी कि इन दोनों झीलों को आपस में जोड़ती है। और देखिए मिशिगन झील को छोड़कर बाकी चारों झीलें अमेरिका और कनाडा की सीमा रेखा बनाती है।
मिशिगन झील जो है वो अमेरिका में है, बाकी चारों झीलें अमेरिका और कनाडा की सीमा रेखा पर हैं। एक बार मैप से देख लीजिए, ये ऊपर जो है कनाडा है, नीचे यूएसए है, और ये जो ब्लैक वाली लाइन आप देख रहे हैं डॉट डॉट, ये बाउंड्री लाइन बनाती है कनाडा और यूएसए की। तो ये यहाँ पर है ओंटारियो झील, ये भी सीमा रेखा पर है। उसके बाद है ईरी झील, सीमा रेखा पर है। ह्यूरान झील, ये भी सीमा रेखा पर है, और सुपीरियर झील, ये भी सीमा रेखा पर है। और जो मिशिगन झील है ये यूएसए में है, ये कनाडा और यूएसए की सीमा रेखा पर नहीं है। और देखिए ईरी और मिशिगन झील को ईरी नहर आपस में जोड़ती है, ईरी और ओंटारियो झील को बेलेंट नहर आपस में जोड़ती है। देखिए दोस्तों, जितने भी पॉइंट हम आपको बता रहे हैं वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कहीं से कुछ भी पूछ लेते हैं तो आप इन्हें बिल्कुल भी इग्नोर मत कीजिएगा। नेक्स्ट, ग्रेट साल्ट लेक किस देश में स्थित है? अमेरिका। देखिए ग्रेट साल्ट लेक झील अमेरिका में स्थित है, मैप से देख लीजिए। देखिए ये जो आप देख रहे हैं यहीं पर है great salt lake. Next question, great bear झील किस देश की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है? Option C Canada. देखिए ग्रेट बियर झील कनाडा की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है, मैप से देख लीजिए। ये जो आप देख रहे हैं यहां पर, ठीक यहीं पर है ग्रेट बेयर झील, जो कि कनाडा की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। और ये जो आप देख रहे हैं ये झीलों का समूह, ये पांच झीलों का समूह है जो कि कनाडा और यूएसए की सीमा रेखा पर है, जिसके बारे में अभी पीछे आपको बताया था। इन्हें कहा जाता है द ग्रेट लेक्स. और देखिए इसके अलावा कनाडा की अन्य झीलें भी हैं, ग्रेट स्लेव झील, रेनडियर झील, अथावस्का झील। ये इतनी इंपॉर्टेंट नहीं है, बस इतना याद रख लीजिए कि ये कनाडा की झीलें हैं, ग्रेट स्लेव झील, रेनडियर झील और अथावस्का झील। नेक्स्ट, ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? जवाब दीजिए मेरे भाई। ऑप्शन डी आयर झील। देखिए ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की सबसे है आयर झील। ये ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप और यहां पर ये जो आप देख रहे हैं यही है आयर झील। आयर झील ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील है। बस यहां से यही पॉइंट आपको याद रखना है, आयर झील ऑस्ट्रेलिया में और ये ऑस्ट्रेलिया की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील कौन सी है? ऑप्शन डी टीटीकाका झील। देखिए विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील है टीटीकाका झील। नौकागम्य का क्या मतलब होता है? जिस झील में नौकाएं, पानी के जहाज आराम से आ जा सके, आराम से चल सके, उस झील को बोला जाता है नौकागम्य। और ये विश्व की सबसे ऊंची ऐसी झील है, ऊंचाई पर स्थित ऐसी झील है जहां पर नौकाएं चल सकती है जिस झील में। और देखिए टीटीकाका झील दक्षिणी अमेरिका में पेरू और बोलीविया की सीमा पर स्थित है और ये विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील है। वैसे विश्व की सबसे ऊंची झील है ओजस डेल सलाडो, अर्जेंटीना में है, लेकिन इस झील की गहराई मात्र 10 मीटर है, इसमें नौका नहीं चल सकती। अगर पूछा जाए नौकागम्य तो भाई टीटी काका अगर पूछ लिया जाए सिंपली विश्व की सबसे ऊंची झील ओजस डेल सलाडो, अर्जेंटीना। अब टीटी काका झील को एक बार मैप से देख लीजिए। ये देखिए दक्षिण अमेरिका है, ये बोलीविया की सीमा रेखा और यहाँ पर है पीरू, और इन दोनों की सीमा रेखा पर है टीटीकाका झील, जो कि विश्व की सबसे ऊंची नौकागम्य झील है। नेक्स्ट, यूरोप की सबसे बड़ी झील कौन सी है? ऑप्शन बी लादोगा झील। देखिए यूरोप की सबसे बड़ी झील है लादोगा झील। ये देखिए ये यहाँ पर रशिया है, ये फिनलैंड है, और ये जो आप देख रहे हैं लागादोगा, ये यूरोप की सबसे बड़ी झील है। याद रखना मेरे भाई, लागादोगा यूरोप की सबसे बड़ी झील है। और देखिए लागादोगा झील मीठे पानी की झील है, ये यूरोप की सबसे बड़ी झील है। नेक्स्ट, विश्व की सबसे नीची झील कौन सी है मेरे भाई? ऑप्शन ए मृत सागर। देखिए वैसे तो ये झील है लेकिन इसका आकार बड़ा है इसलिए इसे सागर बोल दिया जाता है। तो विश्व की सबसे नीची झील है मृत सागर। और देखिए मृत सागर विश्व की सबसे नीची झील है, ये समुद्र तल से 418 मीटर नीची है। यानी कि अगर हम समुद्र तल की बात करें ना तो मृत सागर उससे भी 418 मीटर नीचे है। मृत सागर इजराइल और जॉर्डन के मध्य स्थित है, मैप से देख लीजिए। ये देखिए यहाँ पर जॉर्डन है और ये है इजराइल, और ये जो आप देख रहे हैं ये है मृत सागर, डेड सी, जॉर्डन और इजराइल की सीमा रेखा पर है। और भाई नेक्स्ट क्वेश्चन होगा आप सभी के लिए चैलेंज, बिल्कुल छोटा सा प्यारा सा क्वेश्चन है और इसका सही जवाब तो आपको देना ही पड़ेगा। देखते हैं भाई कौन कौन इसका सही जवाब देते हैं। झीलों की वाटिका या फिर झीलों का देश किस देश को कहा जाता है? एग्जाम में काफी बार पूछा भी गया है। सही जवाब कमेंट्स बॉक्स में दीजिएगा भाई। नेक्स्ट, उमरिया झील और दरियाए नमक झील किस देश की झील है? Option C Iran. देखिए उमरिया झील और दरियाए नमक ये दोनों ही झील ईरान में स्थित है, मैप से देख लीजिए। ये देखिए ये ईरान है और यहाँ पर है उमरिया झील। ये जो आप देख रहे हैं ये उमरिया झील है। और देखिए दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो हेल्पफुल लगे तो लाइक और शेयर जरूर कर दीजिए। कोई भी टॉपिक हो जिस पर वीडियो चाहिए कमेंट्स बॉक्स में लिख दीजिएगा। अब देखिए कुछ देशों की झीलें और हैं, इन्हें भी आप देख लीजिए। तोबा झील इंडोनेशिया की झील है, ताउपो झील न्यूजीलैंड की झील है, मानसरोवर झील तिब्बत के पठार पर स्थित है और यहाँ से सिंधु, सतलज, ब्रह्मपुत्र जैसी महत्वपूर्ण नदियां निकलती है। उसके बाद है टोनेल सेप झील कंबोडिया की झील है। इस झील की खास बात यह है कि मेकांग नदी इस झील के एक सिरे से प्रवेश करती है और दूसरे सिरे से निकल जाती है। उसके बाद है मरकेबो झील वेनेजुएला की झील है जो कि दक्षिण अमेरिका में है। ये झील तेल व पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। यहाँ से ये पॉइंट बनता है मरकेबो झील वेनेजुएला की झील है, तेल और पेट्रोलियम के लिए प्रसिद्ध है। उसके बाद लोपनोर झील चीन झील है। जिनेवा झील जिनेवा स्विट्जरलैंड की झील है। अरल सागर ये कजाकिस्तान और उज्बेकिस्तान की सीमा पर है। एक झील और रह गई निकारागुआ झील, उत्तरी अमेरिका के निकारागुआ देश में स्थित है। ये मीठे पानी की झील है। और भाई इस वीडियो का पीडीएफ साथ ही करंट अफेयर 2020-21 है और जो भी हमारी अपकमिंग वीडियो उन सभी का पीडीएफ मिल रहा है आपको मात्र सत्ताईस रुपए में। ज्यादा जानकारी के लिए वीडियो के डिस्क्रिप्शन को चेकआउट कीजिएगा। और देखिए पीडीएफ का लिंक आपको मेल भी किया जाएगा, अगर आप चाहें तो मात्र सत्ताईस रुपए में सभी पीडीएफ Download कर सकते हैं।